नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Study With Smartness के साथ। आशा करता हूँ कि आप अच्छे होंगे, आपका परिवार बहुत ही अच्छा होगा। हमेशा यूँ ही मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए फ्रेंड्स। इसी के साथ मैं इन्वायरमेंट का बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो कि पक्षियों, जो कि मैं आपको बताना जा रहा हूँ, पक्षियों के घोंसले, गिलहरी से प्रश्न, सांप से तथ्य, गाय से प्रश्न, पूरा NCERT based all fact to fact देने जा रहा हूँ फ्रेंड्स। इस वीडियो से फ्रेंड्स 10 नंबर का वीडियो है, बहुत ही कम समय का वीडियो होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होगा फ्रेंड्स आपके लिए। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे और एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। तो इसी के साथ अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने की कोशिश करेंगे फ्रेंड्स। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर। फ्रेंड्स अपन नेक्स्ट क्वेश्चन देखने जा रहे हैं, जो कि एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, पक्षियों से रिलेटेड है फ्रेंड्स। तो ये पक्षी देखिए, ऐसे पक्षियों के बारे में आप अध्ययन करेंगे जैसे कि आप देख पा रहे हैं। पक्षियों से आने वाले प्रश्न रहेंगे फ्रेंड्स, पक्षियों से। तो पक्षी के बारे में अपन पढ़ेंगे। पक्षी कलचिड़ी, हाँ फ्रेंड्स कलचिड़ी पत्थरों के बीच घोंसला और घा-, घास के ऊपर टहनियाँ, जड़ें, ऊन, बाल, रुई आदि बिछा देता है फ्रेंड्स। कलचिड़ी को आप अगर एग्जाम में देने जा रहे हैं फ्रेंड्स तो इन इंग्लिश में भी देख लीजिए, इंडियन रॉबिन के नाम से जाना जाता है। और फ्रेंड्स अगर आप हिंदी की जगह इंग्लिश देख लेते हैं तो इंग्लिश से क्या होता है फ्रेंड्स की क्वेश्चन करेक्ट होने की प्रबल संभावना हो जाती है और आप मैक्सिमम स्कोर के लिए हाईलाइट हो जाते हैं, क्योंकि कभी-कभी हिंदी समझ में नहीं आती फ्रेंड्स तो इंग्लिश में करेक्ट आंसर होता है, तो आपको उसके अकॉर्डिंग जाना होता है। तो फ्रेंड्स पूरा एनसीईआरटी बेस्ड है, पक्षियों से रिलेटेड प्राथमिक शिक्षक भर्ती में आएगा ही। तो पक्षियों में कलचिड़ी के बारे में पूछा जाएगा फ्रेंड्स, तो कलचिड़ी के बारे में कैसा क्वेश्चन पूछा जाएगा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो क्या पूछा जाएगा फ्रेंड, डायरेक्टली क्वेश्चन रहेगा कि पत्थरों के बीच में घोंसला, 3-4 बार पूछा जा चुका फ्रेंड्स से, पक्षियों के बीच में घोंसला कौन बनाता है, तो करेक्ट आंसर कलचिड़ी। सबसे ऊंचे पेड़ पर घोंसला कौन बनाता है फ्रेंड्स, ये भी क्वेश्चन आ चुका है। सबसे ऊंचे पेड़ पर घोंसला कौन बनाता है, सबसे ऊंचे पेड़ पर घोंसला कौन बनाता है, तो कलचिड़ी रहता है फ्रेंड्स। और सबसे ऊंची डाल पर, हाँ फ्रेंड्स सबसे ऊंची डाल पर, तो डाल पर कौवा बनाएगा, डाल पर घोंसला कौवा। बहुत ही कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन रहता है फ्रेंड्स, डाल पर और सबसे ऊंचे पेड़ पर। तो आज अपन वो सारी चीज़ सीखेंगे, बहुत ही कम समय में सीखेंगे, जो एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। तो फ्रेंड्स कलचिड़ी, कलचिड़ी के बारे में अपन सीखने जा रहे हैं।
पत्थरों के बीच घोंसला, घास से ऊपर टहनियाँ, जड़ें, ऊन, बाल, रुई बिछाकर बनाता है। तो करेक्ट क्वेश्चन ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि रुई बिछाकर कौन सा पक्षी घोंसला बनाता है, तो आपका कलचिड़ी। बाल बिछाकर कौन सा पक्षी बनाता है, तो आपका कलचिड़ी आंसर होगा। जड़ें से कौन घोंसला बनाता तो कलचिड़ी होगा। टहनियों से कौन बनाता तो कलचिड़ी होगा फ्रेंड्स। और पत्थरों के बीच घोंसला कौन बनाता तो कलचिड़ी होगा। क्वेश्चन नेक्स्ट पर चलते हैं। कौवा, कौवा से कैसे क्वेश्चन बनेगा फ्रेंड्स? लो, घोंसले में लोहे की तार, हाँ फ्रेंड्स, घोंसले में लोहे की तार, लकड़ी की शाखा, और कौवे घोंसले में लोहे की तार, लकड़ी की शाखा। कोयल कौवे के घोंसले में अंडे देती है, देती है फ्रेंड्स। कोयल कौले कौवे के घोंसले में अंडे देती है। तो कौवा से क्वेश्चन ऐसा बनेगा फ्रेंड्स कि लोहे की तार, लोहे की तार कौन से पक्षी बनाते हैं, तो कौवा आएगा। लकड़ी की शाखा में, लकड़ी की शाखा में कौन सा, तो कौवा आएगा। लकड़ी की ऊंची डाल, लकड़ी की ऊंची डाल, ऊंची डाल फ्रेंड्स, ऊंची डाल में क्या आएगा, ऊंची डाल में कौवा आएगा। अब कोयल कौवे के घोंसले में कोयल भी अंडे देती है। वो कोयल फ्रेंड्स, कौवा कोयल के अंडे को भी सेता है, अपने अंडे सेतने के साथ कोयल के अंडे भी सेता है। तो एक कौवा से इतने क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाख्ता। फाख्ता, फाख्ता से फ्रेंड्स जो भी क्वेश्चन बनेंगे मैं आपको सारे डिस्क्राइब करने की कोशिश करूंगा। कैक्टस के कांटों के बीच, हाँ फ्रेंड्स, कैक्टस के कांटों के बीच मेहंदी की मेड़ के में घोंसला बनाते हैं। कांटों के बीच, कैक्टस कांटों के बीच और मेहंदी की मेड़ के घोंसला बनाते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट किससे बनेगा मैं आपको वो बता, हाँ फ्रेंड्स, गौरैया, गौरैया से जो सारे क्वेश्चन बनेंगे मैं फ्रेंड्स आपको बता रहा हूँ। गौरैया कहीं भी आपने देखा हो गौरैया, गौरैया फ्रेंड्स चिड़िया को कहते हैं। कहीं भी अलमारी पर, छत पर, आईने के पीछे, कबूतर भी, मतलब गौरैया और कबूतर एक जैसे होते हैं। ये फ्रेंड्स क्या है कि मानव के आसपास पाए जाने वाले हैं, जो कि घर में भी पाया जाता है, तो एक कहीं भी घोंसला बना लेता है। एग्जाम में अगर क्वेश्चन आएगा कि अलमारी में कौन सा पक्षी घोंसला बनाता है, तो आपको चार ऑप्शन रहेंगे, जहां आपको गौरैया देखे आपको करेक्ट कर देना है। अगर गौरैया नहीं है, कबूतर देखेगा तो आपको करेक्ट कर देना है। छत में आएगा, छत में भी गौरैया बनाती है। आईने के पीछे आएगा तो भी गौरैया बनाती है। अब बसंत गौरी से फ्रेंड्स जो भी क्वेश्चन बने बनेंगे मैं आपको बता रहा हूँ। बसंत गौरी पेड़ के तने में छेद बनाकर अंडे रखती है। हाँ फ्रेंड्स, पेड़ के तने में छेद बनाकर अंडे रखती है। फ्रेंड्स ये देखिए पेड़ के तने में कैसे छेद बनाएगी। तो इसकी फ्रेंड्स जो चोंच होती ना, बहुत ही लंबी होती है, जो चोंच से टुक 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 कर करके फ्रेंड्स क्या क्या होती है कि ये पेड़ में छेद बना लेती है, छेद बना लेती है और ना इसको कुछ लाने की ज़रूरत रहती है फ्रेंड्स, ना कुछ जाने की रहती है, ना कहीं जाने की रहती है। ये पेड़ में टुक टुक करके अपना अपनी चोंच के माध्यम से अपने लिए जगह बना लेगी और वहीं पे अंडे रखते हैं। तो ऐसी ऐसी चिड़िया कौन कहलाती है? बसंत गौरी। फ्रेंड्स बसंत गौरी ऐसी चिड़िया को कहते हैं।
डायरेक्टली क्वेश्चन बनाएगा कि पेड़ के तने में छेद कौन सा बनाती है और अंडे रखती है, तो आपको चार ऑप्शन दिए रहेंगे, तो आपको उसमें करेक्ट आंसर लगाना है बसंत गौरी। क्वेश्चन नंबर दर्जन चिड़िया से कैसे बनेंगे? दार्जिन चिड़िया। तो दार्जिन चिड़िया I hope friends आपने देखा होगा कि पत्तों को सीकर अंडे देने हेतु तैयार करती हैं, पत्तों को सीकर अंडे देने हेतु तैयार करती हैं। फ्रेंड्स अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं तो आपने देखा होगा जो इस टाइप का घोंसला बना रहता है और इस टाइप का तमूरे जैसा, तमूरे जैसा बना रहता है फ्रेंड्स, और बहुत सी करके बनाया जाता है, वो बहुत ही ज़्यादा सी करके बनाते हैं। तो दार्जिन चिड़िया का रहता है, इसको मतलब बहुत ज़्यादा रहता है और लटकता रहता है फ्रेंड्स, लटकता हुआ रहता है। तो ये दार्जिन चिड़िया बनाती है और अंडे देने हेतु पात्र तैयार करती है, तो ये दार्जिन चिड़िया कहलाती है फ्रेंड्स। अब शक्कर खोरा, शक्कर खोरा क्या होता है फ्रेंड्स? पेड़ झाड़ी पर लटकता घोंसला। अब पेड़ झाड़ी झाड़ी पर लटकता हुआ घोंसला रहता है फ्रेंड्स का, पेड़ में झाड़ी पर लटकते हुए घोंसला रहेगा, बाल रुई छाल कपड़े आदि से तैयार रहेगा, बाल रुई और छाल आदि से तैयार रहेगा फ्रेंड्स। तो ये शक्कर खोरा का घोंसला रहेगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर चलेंगे। अब कोयल, कोयल, कोयल घोंसला ना बनाने वाला पक्षी फ्रेंड्स, कोयल घोंसला ना बनाने वाला पक्षी है। तो मैं आपको बता चुका हूँ कोयल किसके उसमें अंडे देती है? कौवे के उसमें अंडे देती है, कौवे के घोंसले में अंडे देती है फ्रेंड्स कोयल। अब कौवे के घोंसले में अंडे तो देती है, तो कौवे कैसे बनाता है? तो लोहे के तार से। अभी मैंने फ्रेंड्स आपको बताया कौवे कैसे लोहे के तार से घोंसला बनाता है और सबसे ऊंची डाल पर, हाँ फ्रेंड्स सबसे ऊंची डाल पर और सबसे ऊंचे पेड़ पर कलचिड़ी बनाएगा, लेकिन सबसे ऊंची डाल पर कौवा बनाता है। तो कोयल घोंसला ना बनाने वाला पक्षी कहलाया। कोयल के अंडे कौन सेता है? तो कौवा कोयल के अंडे सेता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, जैसे उल्लू से कैसे बनेंगे? उल्लू एक रात्रिचर प्राणी है फ्रेंड्स, हाँ उल्लू एक रात्रिचर प्राणी है जो पक्षियों की एकमात्र ऐसी प्रजाति है अपनी गर्दन को 360 डिग्री पर घुमा सकता है। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन लास्ट बार I hope आपने अगर सी टी ई टी, हाँ friends C T E T central teacher eligibility test अगर आपने दिया होगा तो यही क्वेश्चन आया था। लोग बाग इसको उल्लू की जगह कौवा लगा के आए थे, हाँ फ्रेंड्स कौवा लगा के आए थे। डायरेक्टली क्वेश्चन बनाया था कि उल्लू कैसा घोंसला बनाता है, तो किस टाइप का बनाता है, ऐसा नहीं आया था। ये आया था कि 360 डिग्री पर अपनी गर्दन कौन घुमा सकता है, 360 डिग्री पर। तो मैक्सिमम लोगों ने गलत आंसर दिया था। तो फ्रेंड्स मैं आपको फैक्ट टू फैक्ट देने की कोशिश कर रहा हूँ, तो मैं आपको <clears throat> fact to fact दूंगा फ्रेंड्स। तो आप इसको देखिए, उल्लू रात्रिचर प्राणी है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसा बनेगा कि रात्रिचर प्राणी कौन सा है, तो आप बताएंगे उल्लू। अब पक्षियों की एकमात्र प्रजाति जो 360 डिग्री अपना सिर घुमा सकता है, अपनी गर्दन को घुमा सकता है, तो उल्लू ही है। अब नेक्स्ट में आएगा मैना। मैना कैसा है? मैना एक ऐसी प्रजाति है जो पक्षियों के झटके से गर्दन को मोड़ती है। फ्रेंड्स ये भी, हाँ फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी C T E T 2019 दिसंबर, हाँ फ्रेंड्स दिसंबर 2019 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। मैंने मतलब क्या क्वेश्चन कैसा था कि झटके से गर्दन कौन मोड़ता है। इसमें भी फ्रेंड्स वही हुआ था कि बहुत सारे लोगों को नहीं पता था, तो कोई मैना, तो मैना नहीं तो कोई उल्लू, कोई वीवर पक्षी, ऐसे क्वेश्चन लगा के आया था। तो फ्रेंड्स मैं आपको मैक्सिमम फैक्ट टू फैक्ट देने की कोशिश कर रहा हूँ, आप बताइएगा कि मेरा प्रयास कैसा लग रहा फ्रेंड्स। हाँ, मेरा प्रयास कैसा लग रहा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैना से क्या है फ्रेंड्स, मैना एक ऐसी प्रजाति है जो पक्षियों को झटके से गर्दन मोड़ती है। मैना कैसी प्रजाति है जो पक्षी झटके से गर्दन को मोड़ती है। हाँ फ्रेंड्स, झटके से गर्दन को कौन मोड़ती? मैना। हाँ फ्रेंड्स, सांप से जो भी क्वेश्चन बनेंगे मैं आपको सांप के क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ। अब सांप के दांत नुकीले होते हैं परंतु चबाता नहीं है, निगलता है। फ्रेंड्स आपने देखा होगा सांप, I hope सभी ने देखा हो सांप कैसा होता है। सांप के दांत नुकीले होते हैं परंतु चबाता नहीं, निगलता है। अब किंग कोबरा सांप भारत और साउथ एशिया के जंगलों में पाया जाता है। किंग कोबरा सांप भारत और साउथ एशिया के जंगलों में पाया जाता है। ऐसा सांप है जो घोंसला बनाता है। फ्रेंड्स डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि कौन सा सांप घोंसला बनाता है, कौन सा सांप घोंसला बनाता है। तो आपके पास चार ऑप्शन रहेंगे, उसमें किंग कोबरा, किंग कोबरा रहेगा। और किंग कोबरा कहाँ कहाँ पाया जाता है ये भी क्वेश्चन बन सकता है फ्रेंड। तो किंग कोबरा भारत में और साउथ एशिया में पाया जाता है। अब इसके साथ कैसा क्वेश्चन बनेगा, इसकी लंबाई कितनी होती है। तो फ्रेंड्स इसकी लंबाई तेरह फुट तक होती है। सबसे बड़ा किंग कोबरा लगभग उन्नीस फुट तक पाया जाता है। मतलब आप क्या बोल सकते हैं, किंग कोबरा की लंबाई तेरह फुट से उन्नीस फुट तक होती है। अब फ्रेंड्स एक और क्वेश्चन कैसा बन सकता है कि कौन सा सांप है जो जिसमें, ऐसा कौन सा सांप है जिसमें जहर नहीं होता है। हाँ फ्रेंड्स, जिसमें जहर नहीं होता है। तो आप देख के आश्चर्यचकित हो जाएंगे। अजगर ऐसा सांप फ्रेंड्स बहुत ही मोटा होता है और अजगर ऐसा सांप है जिसमें जहर नहीं होता है। हाँ फ्रेंड्स, अजगर ऐसा सांप है जिसमें जहर नहीं होता है। तो इससे आपको दो फैक्ट मिले, कौन सा, सांप के दांत नुकीले होते हैं परंतु चबाता नहीं, निगलता है। दूसरा क्या मिला, किंग कोबरा सांप भारत और ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है जो कि घोंसला बनाता है। तीसरा फैक्ट क्या है, अजगर सांप ऐसा है जो कि जहरीला नहीं होता है। अब नेक्स्ट फैक्ट पर चलेंगे फ्रेंड्स अपन। अब गाय से आएंगे, गाय से कैसे क्वेश्चन बनेंगे फ्रेंड्स, गाय से आएंगे। गाय, गाय के दांत छोटे और नुकीले होते हैं। अब फ्रेंड्स गाय के दांत छोटे नुकीले किसके लिए होते हैं, छोटे नुकीले काटने के लिए होते हैं। और पीछे के दांत चपटे काय के लिए होते हैं फ्रेंड्स, किस चीज़ के लिए, चबाने के लिए। गाय के पीछे के दांत चपटे होते हैं चबाने के लिए, और गाय के आगे के दांत होते हैं काटने के लिए।
अब बिल्ली और कुत्ता, बिल्ली कुत्ता के नुकीले दांत मांस फाड़ने के लिए होते हैं। फ्रेंड, नुकीले दांत बिल्ली कुत्ता के मांस फाड़ने के लिए। गिलहरी के इसके दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। हाँ फ्रेंड्स, गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं। हाँ फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, अपने फ्रेंडों को शेयर कीजिए और बने रहिए इसी चैनल के साथ। और practice makes a man human perfect, मतलब अभ्यास ही मानव जीवन को सफल बनाने के लिए प्रेरित करती है फ्रेंड्स। और आप जैसे जैसे अभ्यास करते जाएंगे तो अभ्यास दक्षता की पूंजी है, आपके लिए बेटर रहेगा। तो इस चैनल को अगर आप इस टाइप के वीडियो चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने फ्रेंडों तक शेयर कीजिए और मेरा प्रयास कैसा लग रहा है आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप फ्रेंड्स, आप I hope आपको गाय से क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। गाय के छोटे दांत होते हैं काटने के लिए, पीछे के दांत चबाने के लिए। अब बिल्ली और कुत्ता, बिल्ली कुत्ता के नुकीले दांत मांस फाड़ने के लिए, मांस फाड़ने के लिए फ्रेंड्स क्वेश्चन डायरेक्टली बनाएगा। मांस फाड़ने के लिए कैसे दांत होते हैं? नुकीले दांत होते हैं। अब गिलहरी के हमेशा बढ़ते रहते, गिलहरी के दांत फ्रेंड्स हमेशा बढ़ते रहते। क्वेश्चन कैसा बनेगा? ऐसा कौन सा जीव है जिसके दांत हमेशा बढ़ते रहते? तो गिलहरी, गिलहरी ऑप्शन आपके पास रहेगा, आप उसको। अब फ्रेंड्स चूहा चीज़ों को क्यों कुतरता है? हाँ फ्रेंड्स, चूहा चीज़ों को क्यों कुतरता है? दरअसल चूहे की दांत काफ़ी तेज़ी से बढ़ती है। अगर चूहा किसी भी चीज़ को ना कुतरे तो साल भर चूहे के दांत एक दो, एक इंच से दो इंच तक बढ़ जाती है। हाँ फ्रेंड्स, साल भर अगर चूहे एक चीज़ों को ना कुतरे तो उसके दांत एक इंच से दो इंच तक बढ़ जाते हैं। चूहे इंसानों से ज़्यादा दस गुना, चूहे इंसानों से ज़्यादा दस गुना ज़्यादा हैं और पांच चूहे मिलकर एक आदमी का खाना आसानी से खा सकते हैं। हाँ फ्रेंड्स, पांच चूहे मिलकर एक, पांच चूहे मिलकर एक इंसान का खाना आराम से खा सकते हैं। चूहे इंसानों से ज़्यादा दस गुना ज़्यादा हैं। पांच चूहे मिलकर एक आदमी का खाना आसानी से खा सकते हैं फ्रेंड्स। चूहे और चूही का जोड़ा साल में एक हज़ार बच्चे को जन्म देता है। हाँ फ्रेंड्स, चूहे और चूही का जोड़ा एक साल में एक हज़ार बच्चों को जन्म देता है फ्रेंड्स, एक हज़ार बच्चों को जन्म देता है चूहे और चूहों का जोड़ा एक हज़ार बच्चों को जन्म देता है। अब चूहे का जीवन एक से दो साल का होता है फ्रेंड्स। हाँ फ्रेंड्स, चूहे का जीवन क्या होता है? एक से दो साल का होता है। चूहे अपनी मूंछ का उपयोग तापमान में बदलाव और उस सतह को महसूस करने के लिए करते हैं जहां पर वे चल रहे हैं। सांपों के, अब फ्रेंड्स सांप से क्वेश्चन पढ़ रहे हैं अपन, सांप से किस टाइप के क्वेश्चन आएंगे अपन वो पढ़ रहे हैं। सांप के शरीर का तापमान वातावरण के ताप के अनुसार घटता बढ़ता रहता है। सांप के शरीर का तापमान क्या होता है? वातावरण के अनुसार घटता बढ़ता रहता है।
पर सांप भोजन को चबाकर नहीं खाता। फ्रेंड्स, आपको पहले ही बता चुका हूँ, सांप भोजन को चबाकर नहीं खाता बल्कि साबुत निकल जाता है। अधिकांश सांपों के जबड़े इनके सिर से भी बड़े होते हैं और शिकार को निगल सकने के लिए काफ़ी बेटर रहते हैं। सांप भोजन चबाकर नहीं खाता सकने के लिए काफ़ी होते हैं। उदाहरण के लिए अजगर, गौरतलब है कि अपना मुंह डेढ़ सौ सेंटीमीटर तक खोल सकते हैं। अजगर क्या होता है, अपना मुंह डेढ़ सौ डिग्री तक खोल सकते हैं। दुनिया में दुनिया में फ्रेंड्स तीस हजार से ज़्यादा प्रजातियां हैं। दुनिया में सांपों की तीस हजार से ज़्यादा प्रजातियां हैं पाई जाती हैं, जिसमें बीस परसेंट प्रजातियां जहरीली होती हैं। दुनिया में फ्रेंड्स तीस हजार से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें बीस परसेंट जहरीली होती हैं। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो Study with Smartness को सब्सक्राइब कर लीजिए। हाँ फ्रेंड्स, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और जो मैं फ्रेंड्स मैंने बताया था मैना के बारे में कि जो झटके से गर्दन हिलाती है, तो उसका भी पिक में लेके आया हूँ। इसको कहते हैं फ्रेंड्स मैना। आपने देखी होती, आपने देखी होगी फ्रेंड्स, मैना इसको कहते हैं, झटके से गर्दन ये हिलाती है। आप देख, आपके सामने मैना का चित्र मैंने रखा है। मैना फ्रेंड्स, मैं आपको इसी टाइप के विथ प्रैक्टिकली, हाँ फ्रेंड्स विथ प्रैक्टिकली लाते रहूँगा। आप मेरा प्रयास कैसा लगा आप बताएं कमेंट बॉक्स में शेयर करके। और हाँ फ्रेंड्स, आपको इस वीडियो से कितनी हेल्पफुल मिला और आप कितना मतलब इस, कितना अच्छा लगा आपको वीडियो, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बत-, बताइएगा। और इसके साथ अपन, और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इससे भी अच्छे क्वेश्चन, हाँ फ्रेंड्स, इससे भी अच्छे क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा, तो आप चैनल के साथ बने रहिए। जब तक मिलते हैं अगले वीडियो में। ओके।